सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे स्पर्श भाग एक से कक्षा नौ के लिए पार्ट थ्री। हमारे इस पाठ का नाम है तुम कब जाओगे अतिथि। तुम कब जाओगे अतिथि शरद जोशी जी द्वारा लिखा गया है। इसमें बताया गया है कि अच्छा अतिथि कौन होता है। वह जो पहले से अपने आने की सूचना देकर आए और एक दो दिन मेहमानी करके विदा हो जाए, या फिर वो अतिथि अच्छा होता है जिसके आगमन के बाद मेजबान वह सब सोचने को मजबूर हो जाए जो इस पाठ के मेजबान निरंतर सोचते रहते हैं। इस पाठ में शरद जोशी जी ने ऐसे व्यक्तियों की खबर ली है जो अपने किसी रिश्तेदार के घर बिना कोई सूचना दिए चले आते हैं और फिर जाने का नाम नहीं लेते हैं, भले ही उनका टिके रहना मेजबान पर कितना ही भारी क्यों न पड़े। आइए इस लेसन को विस्तार से पढ़ते हैं। तुम कब जाओगे अतिथि? आज तुम्हारे आगमन के चौथे दिन पर यह प्रश्न बार बार मन में उमड़ रहा है कि तुम कब जाओगे अतिथि। इसमें लेखक कहता है कि लेखक के घर जो है चार दिन से एक मेहमान आ रहा है जो जाने का नाम नहीं ले रहा है। उसके बारे में पूरे पाठ में बताया गया है। तुम जहां बैठे निसंकोच सिगरेट का धुआं फेंक रहे हो, उसके ठीक सामने एक कैलेंडर है, देख रहे हो ना, इसकी तारीखें अपनी सीमा में नम्रता से फड़फड़ाती रहती हैं। विगत ही दिनों से मैं तुम्हें दिखाकर तारीखें बदल रहा हूँ। तुम जानते हो, अगर तुम्हें हिसाब लगाना आता है कि यह चौथा दिन है, तुम्हारे सतत आतिथ्य का चौथा भारी दिन पर तुम्हारे जाने की कोई संभावना प्रतीत नहीं होती है। लेखक अपने घर आए मेहमान को कह रहा है कि तुम चार दिनों से मेरे घर पर रह रहे हो और जाने का नाम नहीं ले रहे हो और आपके सामने कैलेंडर कैलेंडर लगा है, उस पर मैं हर रोज तुम्हारे सामने तारीखें बदलता रह, रहता हूँ, लेकिन फिर भी तुम जाने का नाम नहीं ले रहे हो। लाखों मील लंबी यात्रा करने के बाद वे दोनों एस्ट्रोनॉट्स भी इतने समय चांद पर नहीं रुके थे जितने समय तुमने एक छोटी सी यात्रा कर मेरे घर पर लगा दिया। तुम अपने भारी चरण कमलों की छाप मेरी जमीन पर अंकित कर चुके। तुमने एक अंतरंग निजी संबंध मुझसे स्थापित कर लिया। तुमने मेरी आर्थिक सीमाओं की बैंजनी चट्टान देख ली। तुम मेरी काफी मिट्टी खोद चुके। अब तुम लौट जाओ अतिथि, तुम्हारे जाने के लिए यह उच्च समय है। क्या तुम्हें तुम्हारी पृथ्वी नहीं पुकारती? उस दिन जब तुम आए थे मेरा हृदय किसी अज्ञात आशंका से धड़क उठा था। अंदर ही अंदर कहीं मेरा बटुआ कांप गया। इसके बावजूद एक स्नेह भीगी मुस्कुराहट के साथ मैं तुमसे गले मिला था और मेरी पत्नी ने तुम्हें सादर नमस्ते की थी। तुम्हारे सम्मान में जो अतिथि हमने रात के भोजन को एकाएक उच्च मध्यम वर्ग के डिनर में बदल दिया था। तुम्हें स्मरण होगा कि दो सब्जियों और रायते के अलावा हमने मीठा भी बनाया था। इस सारे उत्साह और लगन के मूल में एक आशा थी।
आशा थी कि दूसरे दिन किसी रेल से एक शानदार मेहमानबाजी की छाप हमने अपने हृदय में ले तुम चले जाओगे। क्या कहता है लेखक इसमें कि जब तुम आए थे, हमने जो था आपका खूब आदर सत्कार किया था। आपको दो दो जब आए थे, दो डिश हमने बनाई थी, रायता भी और सलाद, आपकी जो है मेहमानबाजी अच्छे से की थी। हम तुमसे रुकने के लिए आग्रह करेंगे मगर तुम नहीं मानोगे। क्या कहता है लेखक इसमें कि जब तुम कहोगे कि मैं जा रहा हूँ तो हम आपको कहेंगे कि थोड़ी देर और रुक जाओ और एक अच्छे अतिथि की तरह चले जाओगे, पर ऐसा नहीं हुआ। दूसरे दिन भी तुम अपने अतिथि सुलभ मुस्कान लिए घर में बने रहे। हमने अपनी पीड़ा पी ली और प्रसन्न बने रहे। स्वागत सत्कार के जिस उच्च बिंदु पर हम तुम्हें ले जा चुके थे वहां से नीचे उतर। हमने फिर दोपहर के भोजन को लंच की गरिमा प्रदान की। लेखक कहता है कि हमने जो दोपहर का भोजन था उसको लंच की गरिमा प्रदान की थी और रात को तुम्हें सिनेमा भी दिखाया था। हमारे सत्कार आदर का यह आखिरी किनारा था जिससे आगे हम किसी के लिए नहीं बढ़े। उसके तुरंत भाव भीनी विदाई का वह भीगा हुआ क्षण आ जाना चाहिए था। लेखक कहता है कि इतने आदर सत्कार के बाद, दो तीन दिन रहने के बाद अब तो विदाई का समय आ जाना चाहिए था। लेखक के कहने का अभिप्राय है कि अब तो उस अतिथि को चला जाना चाहिए था। जब तुम विदा होते हम तुम्हें स्टेशन तक छोड़ने जाते, पर तुमने ऐसा नहीं किया। तीसरे दिन की सुबह तुमने मुझसे कहा, मैं धोबी को कपड़े देना चाहता हूँ। यह आघात अप्रत्याशित था। जब वह मेहमान लेखक के घर तीन दिन से रह रहा था तो लेखक सोचता है कि आज तो तीसरा दिन है, शायद ये मेहमान चला जाए। लेकिन वह मेहमान क्या करता है और भी क्या करता है, धोबी को कपड़े धोने के लिए देना चाहता है। तो वह आघात अप्रत्याशित था। लेखक के लिए यह आशा नहीं थी कि वह तीसरे दिन भी यहीं रहेगा। इसकी चोट मार्मिक थी। तुम्हारे समीप की वेला एकाएक, एकाएक होता है अचानक, यूं रबर की तरह खींच जाएगी, इसका मुझे अनुमान भी नहीं था। अनुमान होता है अंदाजा। पहली बार मुझे लगा कि अतिथि सदैव देवता नहीं होता, वह मानव और थोड़े अंशों में राक्षस भी हो सकता है। किसी लॉन्ड्री पर दे आते, दे देते हैं, जल्दी धुल जाएंगे, मैंने कहा। मन ही मन एक विश्वास पल रहा था कि तुम्हें जल्दी जाना है। कहाँ है लॉन्ड्री, चलो चलते हैं, मैंने कहा और अपनी सहज बनियान और औपचारिक कुर्ता डालने लगा। कहाँ जा रहे हैं, पत्नी ने पूछा। इनके कपड़े लॉन्ड्री पर देने हैं, मैंने कहा। मेरी पत्नी की आंखें एकाएक बड़ी हो गई। आज से कुछ वर्ष पूर्व उनकी ऐसी आंखें देख मैंने अपने अकेलेपन की यात्रा समाप्त कर बिस्तर खोल दिया था। पर अब जब वे ही आंखें बड़ी होती हैं तो मन छोटा होने लगता है। वे इस आशंका और भय से बड़ी हुई थी कि अतिथि अधिक दिनों तक ठहरेगा।
और आशंका निमूल नहीं थी। अतिथि तुम जा नहीं रहे, लॉन्ड्री पर दिए कपड़े धुल कर आ गए और तुम यही हो। तुम्हारे भरकम शरीर से सलवटे पड़ी चादर बदली जा चुकी और तुम यही हो। तुम्हें देखकर फूट पड़ने वाली मुस्कुराहट धीरे धीरे फीके पड़कर अब लुप्त हो गई है। ठहाकों के रंगीन गुब्बारे जो कल तक इस कमरे के आकाश में उड़ते थे, अब दिखाई नहीं पड़ते। बातचीत की उछलती हुई गेंद चर्चा के क्षेत्र के सभी कोनलों से ठप्पे खाकर फिर सेंटर में आकर चुप पड़ी हैं। अब इसे न तुम हिला रहे हो ना मैं। कल से मैं उपन्यास पढ़ रहा हूँ और तुम फिल्मी पत्रिका के पन्ने पलट रहे हो। शब्दों का लेन देन मिट गया और चर्चा के विषय शुरू हो गए। परिवार, बच्चे, नौकरी, फ़िल्म, राजनीति, रिश्तेदारी, तबादले, पुराने दोस्त, परिवार नियोजन, महँगाई, साहित्य और यहाँ तक कि आँख मार मार कर हमने पुरानी प्रेमिकाओं का भी ज़िक्र कर लिया और अब एक चुप्पी है। हाँ जी, लेखक यहाँ क्या कहता है कि जब आप शुरुआत में पहले दिन मेरे घर पर आए थे तो क्या हुआ था, हम आपसे हंस हंस कर बातें कर रहे थे, पूरा माहौल एक घर का माहौल अच्छा बना हुआ था, लेकिन अब तीन चार दिन अतिथि उसके घर पे रह रहा है तो वह जो बात करने का ढंग है वह भी लगभग खत्म सा हो चुका है। सो हार्ड अब सहना ही से नहीं होता है, धीरे धीरे बोरियत में रूपांतरित हो रहा है। आगे कवि कहता है, लेखक कहता है कि भावनाएँ गालियों का स्वरूप ग्रहण कर रही हैं, पर तुम जा नहीं रहे हो। किस अदृश्य गोंद से तुम्हारा व्यक्तित्व यहाँ चिपक गया है? मैं इस भेद को सपरिवार नहीं समझ पा रहा हूँ। बार बार यह प्रश्न उठ रहा है, तुम कब जाओगे अतिथि? कल पत्नी ने धीरे से पूछा, कब तक टिकेंगे ये? मैंने कंधे उचका दिए, क्या कह सकता हूँ, मैं तो आज खिचड़ी बना रही हूँ, हल्की रहेगी, बनाओ। सत्कार की उष्मा समाप्त हो गई हो रही थी। डिनर से चले थे, खिचड़ी पर आ गए थे। अब भी अगर तुम अपने बिस्तर को गोलाकार रूप नहीं प्रदान करते तो हमें उपवास तक जाना होगा। तुम्हारे मेरे संबंध एक संक्रमण के दौर से गुजर रही हैं। तुम्हारे जाने का यह चरम क्षण है। तुम जाओगे ना अतिथि? तुम्हें यहाँ अच्छा लग रहा है ना? मैं जानता हूँ दूसरे को यहाँ अच्छा लगता है। अगर बस चलता तो सभी लोग दूसरे के यहाँ रहते, पर ऐसा नहीं हो सकता। अपने घर की महत्ता की गीत इसी कारण गाए गए हैं। होम को इसी कारण स्वीट होम कहा गया है कि लोग दूसरों के होम की स्वीटनेस को काटने न दौड़े। तुम्हें यहाँ अच्छा लगा? पर पर सोचो प्रिय कि शराफत भी कोई चीज होती है और गेट आउट भी एक वाक्य है जो बोला जा सकता है। अपनी खराटों से एक और रात गुंजायमान करने के बाद कल से जो किरण तुम्हारे बिस्तर पर आएगी वह तुम्हारे यहाँ आगमन के बाद पांचवें सूर्य की परिचित किरण होगी। आशा है वह तुम्हें चूमेगी और तुम पर घर लौटने का सम्मानपूर्वक निर्णय ले लोगे। मेरी सहनशीलता की वह अंतिम सुबह होगी। उसके बाद मैं स्टैंड नहीं कर सकूँगा और लड़खड़ा जाऊँगा। मेरे अतिथि, मैं जानता हूँ कि अतिथि देवता होता है, पर अधिक देर तक साथ नहीं रहते। देवता दर्शन देकर लौट जाता है। तुम लौट जाओ अतिथि, इसी में तुम्हारा देवत्व सुरक्षित रहेगा। यह मनुष्य अपनी वाली पर उतरे उसके पूर्व तुम लौट जाओ, उफ तुम कब जाओगे अतिथि। ये लेसन हम कर चुके हैं। अब इसके बाद इसके शब्दार्थ और प्रश्न अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।